नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9NEWS। कांग्रेस के फायर ब्रांड और युवा नेता कन्हैया कुमार अब मध्य प्रदेश की राजनीति में जाने का अपना मन बना चुके हैं और लगातार ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि मध्य प्रदेश के उनके दौरे से पहले कांग्रेस उनको बड़ी जिम्मेदारी दे सकती है, जिसमें सारा फोकस मध्य प्रदेश को लेकर रहेगा और मध्य प्रदेश में उनको पार्टी की तरफ से बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। आपको बता दें, मध्य प्रदेश में चुनाव का माहौल है और साल के अंत तक चुनाव होंगे, जिसका बिगुल जो है प्रियंका गांधी पहले ही फूंक चुकी हैं और उन्होंने जो है मध्य प्रदेश में कई जगह रैलियां करी, मां नर्मदा जी की पूजा करी, जिसके बाद उन्होंने जो है अपना भाषण किया और जिस भाषण में देखा गया कि समर्थन अब कांग्रेस को वापस जनता का मिल रहा है। जो समर्थन 14 और 19 में कहीं ना कहीं गायब हो गया था, वो समर्थन राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वापस जनता से लेके आए हैं और जनता के बीच ये विश्वास बनता जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी फिर दोबारा अपने पैरों पर खड़ी होने की कोशिश कर रही है और लगातार उनके नेता जो हैं बाहर निकल रहे हैं और जनता से मिल रहे हैं और बात जमीनी स्तर की कर रहे हैं। जो जमीनी स्तर की बात कर्नाटक में की थी, जैसा प्रपोजल उन्होंने जनता के सामने रखा था, जिसके बाद जनता ने भी उनको जो है स्वीकार किया और वहां पे सरकार बनी। और अब तैयारी मध्य प्रदेश की और मध्य प्रदेश की तैयारी के लिए प्रियंका जा चुकी हैं और अब बात यहाँ पे आती है कि कन्हैया कुमार को भी भेजा जाएगा और उससे पहले मध्य प्रदेश या दिल्ली से उनको कोई बड़ी जिम्मेदारी पार्टी की दी जाएगी, जिसके बाद उनके पास और भी ताकत आएगी और वो मोदी सरकार के खिलाफ जहाँ पे और जो शिवराज जो अभी सूबे के मुख्यमंत्री हैं उनके खिलाफ वहां पर आप देखेंगे कि वो आग बबूला होते हुए नजर आएंगे। लगातार उन्होंने युवाओं के मुद्दे रखे हैं, महंगाई के मुद्दे रखे हैं और लगातार हमेशा देखा जाए तो मोदी सरकार की वो एक आफत ही बनकर आए हैं। और लेकिन इस बीच बात हम करेंगे सिंधिया की भी, क्योंकि यहाँ पे पूरी तरीके से रार बनी हुई है कि सिंधिया नए सीएम चेहरा होंगे बीजेपी की तरफ से कि शिवराज होंगे। शिवराज हटने का नाम नहीं ले रहे, लेकिन सिंधिया लगातार यहाँ कोशिश कर रहे हैं कि उनको जो है मौका दिया जाए, जिस वजह से वो कांग्रेस पार्टी को छोड़ के आए थे उनको वहाँ लाया जाए। लेकिन इस बीच देखा गया कि प्रियंका गांधी ने भी सिंधिया को याद किया और अब कन्हैया कुमार, कहीं ना कहीं कन्हैया कुमार को भी जो है सिंधिया को वापस लाने की स्ट्रेटजी से भेजा जा रहा है, क्योंकि सभी नेता जो है संकेत दे रहे हैं कि सिंधिया को वापस आना चाहिए। राहुल गांधी को संदेश दे चुके हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे भी मध्य प्रदेश को लेकर कई बात कह चुके हैं, प्रियंका गांधी भी जब अपने दौरे पर थी तो वो इमोशनल हो गई थी और कहा था कि एक मित्र की कमी, और वो मित्र सिंधिया ही हैं, क्योंकि सिंधिया को भी कहा जाता है कि जब तक वो कांग्रेस में तो वो महाराष्ट्र में थे, लेकिन बीजेपी में जाते ही उन्होंने अपने सुर बदल लिया और कहीं ना कहीं ये सुर बदलते ही बीजेपी ने अब उनका जो है दरकिनार करना शुरू कर दिया। उनकी महाराज वाली छवि को कहीं ना कहीं वहां पे ठेस पहुंच रही है। लेकिन अब कन्हैया कुमार ऐसा क्या दाव चल सकते हैं कि वापस सिंधिया जो है कांग्रेस के में आ जाए, जिस तरीके से जो है बीजेपी पूरी तरीके से बिखर जाए। देखा जाए तो बीजेपी वहां पर अभी भी बिखरी हुई है, जिस तरीके से उनकी आंतरिक लड़ाई सिंधिया और शिवराज के बीच चल रही है। लेकिन यहाँ पे बड़ा दाव जो है कन्हैया कुमार खेल सकते हैं। फायर ब्रांड वो कांग्रेस के कहे जाते हैं और लगातार वो ऐसे ही मास्टरमाइंड रहे हैं और कई चुनावों में उन्होंने कांग्रेस की मदद की है। कहीं देखा जाए तो कांग्रेस को अगर जब किसी युवा पक्ष की जरूरत होती है तो कन्हैया कुमार वहां सामने आते हैं और अब मध्य प्रदेश में भी अब वो जाने की तैयारी कर रहे हैं और जिससे पहले कांग्रेस बड़ी जिम्मेदारी उनको देगी और साथ ही साथ मिशन रहेगा कि या तो सिंधिया को वापस लाया जाए या शिवराज को पूरी तरीके से वहाँ पे जो है दबाया जाए ताकि कांग्रेस अपना उम्मीदवार खड़ा करके वहाँ पे अपनी सरकार बनाने की राह आसान कर सके। और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9news। धन्यवाद।